तो कहां स्वामी मैं मौरक कहन ना जाई सतनाम वाहि गुरू साहिब जी गौडी जीवत मरे मरे भुन जीवे ऐसे सुन समाया अंजन माहे दिल जन रहिये बहुडना पजल पाया जीवत मरे मरे भुन जीवे ऐसे सुन समाया अंजन माहे दिल जन रहिये बहुडना पजल पाया मेरे राम ऐसा खीर बिलो ये गुर्मत मनवा स्थिर राख हो इन बिद अम्रित पियो ये रहाओ गुर्ते बान बजर कल शेदी प्रग्टिया पद भरगासा सगत अदेर जेवडी प्रह्म जुका निहचल सिवकार बासा तिन बिन बाने तनक चड़ाईये एहो जग बेदिया पाई देह दिस बुड़ी पवन चुणावे डोर रही लिवलाई पुनमन मनवा सुन समाना दुबदा दुर्मत पहगी कहो कबीर अनपहो इक दिखिया राम नाम लिवलागी पुनमन मनवा सुन समाना दुबदा दुर्मत पहगी कहो कबीर अनपहो इक दिखिया राम नाम लिवलागी वाहि गुरुजी का रखालसा वाहि गुरुजी की भाते हैं परम सनमान सतकार्योग साहिब सत्गुरु गुरुगरीबन वाज शी गुरुगरंत साहिब सत्जी पात्षाजी दिन दे आलू गुरुदेव पात्षाजी दे पावन दर्बा अंद्र सुभाई मान जुड़ बैठी समुह सासन्गा जिव जितने वी आप जी गुरुग प्यारे सत्गुरुगरंत पावन चर्ण कमना पारस सज बैठी यो बड़ी ही अकीतत के नाल आप जी आने सत्गुरांदी दर्शन कीते ने सत्गुरांदी चर्णा विच्टना तो मस्तख होना कीता है गुरुबारी दे के इर्थम तो उपरान चाएँ आप जी ने कबीर साहिब जीदा उचान कीता हुए एक शवर से उन कीता है जो शवर गुरुगरंग साहिब जी दे पावल आंग तेवस्व बती उपर सुभाई मान है हारोज शवर जी चार ती लड़ी दे अंतरगत असी कबीर साहिब जी दा एक एक शवर रोज स्वर्वन कर देया ते आज जो शवर असी होने पड़े है एसे ही शवर नो आज विचार उन्दा सी यतन करांगे कमीर सहिव जी एस शवर अंदर जो ततपाव जो सानों सिख्या देनी चांदेया कोशिश हर एक दे जीवन में चेही होने चाहिए है कि जो सब गुर्जी ने समुची मान उतानों अपने आज सिख्यानों उपदेश बख्षिश की तैप ओ उपदेश किसे ना किसे तरीके देना समझा जाए असी ओस उपदेश दे मताबक अपने जेवनों टाल के अपने जिंदगी नो उससे तरह जोना शुरू करिये अज सब गुर्जी में जो बख्षिश बरताई है सब गुर्जी दे किरपादे नाल ही ना अमनुत बैचना नों विचारांगे अपन सुवाओ जितने आप भी आप जी बुर्णों प्यारे बैठी यो कोई रसना मांजी ना रही जी सारे किरपाद करिया जी बड़े प्यार ते अद्ब सेहते आखो जी सतनाम शिरी साहिब जीओ कबीर साहिब जी ने जो आज शाबद बक्षिच कीता है ये शाबद राख गौड़े जीओ गौड़ी विच्चे ये गौड़ी दे किसे प्रकार मिच गर्जमिया क्योंकि पिछले दो तन शेपद से गौड़ी राख दे प्रकारा विस्राम की तिन दियो गौड़ी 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 जी जीवत मरें मरें हुन जीवें ऐसे सुन समाया अंजन माहे निरंजन रही है बहुड ना पाजन पाया वैसे ते जेव गौड़ नाम सचे बादशाजी दा कुंसेप्ट देख देया सिंदान तो पोई इनना चार अखरा विच्चा अंजन माहे निरंजन रही है सारी गुर्बाणी गुर्बाणी एसे ही कौंसेप्ट नो पकागर दिया है कि मनुख नो संसार विच रहे के निरंगार चेते रहे शिदे जी शबदानीच मैदियत की दे आ, अंजन माहें निरंजन रही है, संसार इच, यह तू संसार इच रहें, संसार इच रहें के अतनो राप नापूने बास, क्योंकि सानु साथकुर ने संसार छड़न दे हदायत ने की सानु संसार विच रहके ही उस पर्वातमानल मिलापदी का लगीती है जिसी इन दे अख्री अर्थ समझांगे भी अंजन माहे निरंजन रही है अंजन दर्थ वैसे मुदैजी कालक अंजन दर्थ कालक होंदा है सुर्मा इदार्थ कीता गया प्रॉपर कालक तुछी कहलो महराज के अंजन माहे निरंजन रही है तु कालक विच रहे के बे कालक बढ़ना है बस पाव इस सुसार जिते विकारा दी कालक बढ़ना है जिते माया दा बोल बाला है अंजन दर्थ सी माया करागे ते जिरा निर अंजन है पर मातमा नो निरंजन किया गया है निरंजन शब्द बढ़या है निर ब्रस अंजन तो अंजन पहना आया है अंजन माहे निरंजन रही है पाव कालख विच रहे के कालख तो रहत रहना है निर प्लस अंजन ओ पर मातमा वह गुरू नो निरंजन ताही किया गया से विउ कालख तो रहत है उते किसे विकार जाग कोई भी परवाब नहीं रंचक मातर भी नहीं उस प्रबाव ती शां तक भीने कि प्रशामा तक भीने उस विकार ने ते हावि होना ते बढ़ी दूर दी गल है ओ प्रमात्मा नू फ़ूपणे वेच बेनी रंचक मातर उदी हवाविलस लगति प्रमात्मानू विकार दी एस कालक दिम्माया दी महराज अज्वन रंजन तांग या जंद है ति इसे करके तेरे लिए यही सिखिया है कि अंजन माहिव निरंजन नहीं है संसार विच रहके विकारा तो दूर रहके परमातमाना जुड़े रहने बस हुँ इस संसार रहे इस सार विच सासंग जी एक विकार नहीं है इते बहुत कालक है चलो पंज विकारा दीते मोटे तोरते गुरुमाने चिगल पीती गही है काम प्रोद लोग हो हमकार इना दी अगे भोज बहुत है इना दी भोज विच पीरखा द्वैर निंदा चुबली इस सारी कालक ही है जी इना जो एक विकार भी बंदे दी जिन्दगी विचा गया ना उदे साफ चिटे जीवन विच रंचक मात्र भी दाग लग गया एक विकार आ गया बाकी विकार अप अधि कि आइग हमेंदे किसे ना प्रदी रिक हैं यह पांएगहां जीन्दगी सजाई है हर बंदा अंदों इर्खा ना परयापे है चाहे ओ इर्खा ओदी गौन्दिया नड़ होगे चाहे ओ इर्खा ओदी रिष्टेदारा नड़ होगे चाहे ओ इर्खा इर्खा अपने श्रेके नड़ होगे चाहे ओ एर्खा अपने ब्रापर दे कारोबारिया नड़ होगे एर्खा हारकदे अंदर है ही है रंचक मातर भी है ते जिते एर्खा आएगी एदे नाल होर में कार आउनगे आउनगे चुबली भी नाल आएगी निंदा भी आएगी पिसास अंगाजी पर क्रोध भी आएगा क्योंकि जेदर दीर खा है वक्त भुसा भी हो गए गुदरती गर ले पाब भी एक विकार भी आगया ना जी ते बाकी सारे विकार विकार हों के ने अपने आप खेच लेड़े महराज ना आप देया इस सारा संसार ए माया एक कालख है एक कालख का तेर है ते इस कालख विचो तो सभेर ते चिता ते नरमर रहना है क्योंकि ते कालख जो मैल लाग दी है ना इस मैल तो बचना बहुत होता है शाय ताहीं किया आगया सी महराज नो कि सचे पादशा हम मैले तुम कुछ जलगा ते क्योंकि तुसी निरंजन ओ असी ते इस कालख काले होई पहिया मैले होई पहिया पर महराज तुसी एस संसार विच रहके भी निरंजन ओ क्योंकि परमातमा संसार ते हर एक जी विच रहत है हर एक जी विच परमातमा ते जोर विच भी है परमातमा ते इरखालो निंदक विच भी है कामी विच भी है पर वादमा ते लोपी विच भी पर याद रखियो पर मादमा लोपी विच जरूर है पर पर मादमा ते लोग दा परplo Ny नी पर मात कामी बंदे विच भी है पर पर मातमा ते ओदी वाश ना गारी पर्णम मन नहीं यूद क्यों रहन्ता थे सारया विच है न इन्हां तो नलेब है पर मात्मा नुद नलेब मने या जना जना है जीवे कमल्स दा फुल चिकड़ वे चिखेरदाय पर चिखेर जन्तो बाद कमल्स आपने आपने उपनों कदी चिकड़ वे चलेब्डन इंता जो जो पानी वदी जायगा ना उन्हें उपर उपर होई जाना है जो जो पानी वद्द है किसे चपड़ दा तो एने भी पानी वद्द या गंदगी वदी तो दब गया हेठा नहीं उदा सबाव है जो पारी गंदगी वदी ज़न्दी हो त्योंट यो उपर उठी जल्डा है ज्योंकि वो अपने आपनों वेस्ट लिपतनी हो देंदा है उद्वे प्रमातमा बिल्कुल एवे हैं जे में महलाव रहा की आसी जैसे जल में है, कमल निरालम, तु एमें सनसार विछ रहे नें, अंजन माहें निरंजन रही है, मैं ए तांतों का रहे आने तूपी सारा शब्द ही ऐसे देको मदा है, इसके कंसेप्ट अजी पूरी जिन्द की दा, जिन्नों आ चार अखर कमा जिन उन्हों का टांग समझ लिए उन्हों जिंदगी जिऊनी आगी है कि मैं संसार विच रहना के नहीं है मैंनों गुर्णालिक ने कीवे रखेया है सद्कुर जी आक गया जैसे जल मैं कम निरालम मर्गाई निशान है ते महराज निया क्या तू इन्हें संसार विच रहे जिमें कमल दापको न रहता है पाणी जिमें मुर्गाबी पाणी विच पैर दी है तुसी कदी देखियो जो को मुर्गाबी पाणी विच पैर दी है पर वो अपने खंबानों कदी गिल्ला नहीं होन देगी पता क्यो उन् बोयार आड़ायर या जोगापटी पाली सपरदी जब्सक्राइब मेरेडियुक्तेक्षादी अपने खंबानों गिल्ला नी होना दिन दि रहती है रहना संसार विच प्रसिए अपनी सुर्ट नो अपने ख्याला नो एस विकारा दे पाने विच गिल्ला नी होने ना बस आ है अंजन माहे निरंजन रही है सचे पाशा जी याग दिया जदो संसार विच रहे के तेनु परमातमा हमेशा जेते रहेगा तेरी सुर्थ हमेशा परमातमा जुड़ी रहेगी सद्कुर जी याग दिया पिर तेरा जीमन कोस परमातमा दे बचना दे मताबक ब्रकुर सही जाएगा महराज जी ने ते जोगिया नो या किया से जो तो जोगिया ने किया ना भी महराज तुसी कन्ना वे चमंदना पाओ छड़ो संसार को संसार की रखे है रापनों मिलना ते संसार तो हाटा परवार चड़ो परवार परवार छटके आज़र तुसी मुदी खाने दी कार करके छटो सब को आओ इदर जंगला में जबैठो जर आपनों मिलना है दे करना में जमंदना पाड़ो तंग ते पसम मलड़ो महारानों ते शबुद उचार की तासी महाराजी आख देया जोग ना घिंथा जोग ना डंड़े जोग ना पसंद चड़ाई जोग ना मुंदी मून मड़ाई जोग न सुंगी वाई ते गया क्या सी अंजन माहे निरंजन रही है जड़ा एते शब्द कभीर सहब ने वरतिया ओं महाराने सिता ने वी वरतिया आउनने आख्या तुसी मेंनों केंदे सुन्साल चाड़के मैं मुंद्रा पारा तन्थे पसं मरना डंडा पड़्लमा जंगला मिच बैज़वा तो हाटेवा उननने आख्या राब बेविवनी मेरदा हुन्दा रब मेरता है अंजन माहिं निरंजन रही है ते याग दिता एमे जोग कमाया जा सकता है तो हाटा जोग अदूरा है पर जेडा जोग मेरा है एस जोग दे ना रब नो पाया जा सकता है उते वलों के शबद भी आकिया क्या दिता गली जोग ना होई एक दृष्ट कर समसर जाने जोगी कही है सोई तो हाटे वर का जोगी पर वार नहीं है जेडा संसार विच्छे के परमातमा नो जुड़िया होया है जो तो हर एक नो एक मिनिकानल वेखदा है उनो हर एक केल गेसली जोग ते ओवे है महरा सट्य पाशा जी कह रहिया अंजन माहे निरंजन रही है बवड ना पवजल पाया जिन्नो संसार विच्छे नरहकानल जुड़ना आ गयाना जी ओधा बवड ना पवजल पाया उन्नो संसार विच्छे दुबारा अवना मी पेना है, पाव को दा अवना जाना मिटे जनता है, एस संसार समंदर विच दुबारा ओ गोते नहीं खाता, तो तर जनता है, ते अरंपतासी, जीवत मरे, मरे अपन जीवे, जे एक पहतियां सित होनगी आप ता अंजन माहें रंजन वाली गाल होएगी, मरे पुन जीवे, पहला आख्या, जियोंदे जी मरना है तू, जियोंदे जी मरना है, जीवत मरे, मरे पुन जीवे, मर के जो दुवारा जीवता होएगा ना, फिर ओस सुन अवस्था विच समा जाएगा, पिर अंजन माहें रंजन रंजन रही आवाली पिरनल खेड वरते जीवे, पहला जीवनदे जी मरना के उद्दा, तु शिक बचन पढ़ते हो, सद्गुर्जिदा जीते महराज में आख्या से पहला मरन कभूर, जीवन की छट, आस पे जीवत मरे पुन जीवे, पहला मरना है, जीवन दी आस छट, फिर ते बुद जीवनदा आएगा, जीव जीवन दी आस लाई बैठें फिर नहीं इते मरना की है इते मरना एमी पी शरीडिक तोरते मौथ यह इते उस मरने का जिगर नहीं है इते मरना है संसार वाले पास्यों विकारां वाले पास्यों कि तो विकारां वाले पास्यों अपने आपनों मार दे अपने मन नो माया वाले पास्यों तो मार दे जिवे जिवे बंदे दिमोह तो जन्द है जो दो बंदा मर जगता है ओदा संसार ना क्लेक्शन करते हैं ओद शरीव नो तुसी जित्ते मद्जी लोगोद नो कोई परकनी पैना ना गर्मी दा ना संदी दा ना आगदा कोई परकनी पैना क्यों क्यों मर गिया है क्यों कि लें बंदा संसार विच मरता है उतार निष्ते दारा नड़ो परवार नड़ो पदारत नड़ो जेस कारुपार दिखात्रों हमेशा चेंटा करता सिर पर सकते। तो माया वाले पास्यों मर जा तेमू विकारा ना कोई लेन देव नहीं जदो तो माया वाले पास्यों संसार वाले पास्यों जिएंदे जी अपने आप तो मार देगा महराज कहलें कि फिर तेरा जीवन होडा है जो तो ना गुरु गोविन सिंग जिने खाल सासाजिया उने उने खाल सासाजिया ते जो खाल सासाजिया महराज ने सिर क्यों बड़े हैं सिर का तो बड़े हुना थे सिर बड़े तो बगैर की उने खाल सानी सी बना सकता है पता क्यों बड़े से महराज ने पहला ओना नो संसार वाले पास्यों मार या असी कहने भी दुज्जा जन्म हो याउना था ना दुज्जा जन्म हो याउना था असी कहने भी जिड़ा अम महाराज ने पांच प्यारया दे पहला से रवड़े फिर उना नो जियुदा कीता फिर महाराज ने आख्या भी ए मेरे पांच प्यारया फिर अम्रत शकाया पर बाणिया पढ़िया ते उना नो खाल सा नाम देता पाव महाराज ने आख्या दोहानू पहला मैं संसार वाले पास्यो मारना है जिरिया बर्दिश्रा में चिपन्दा पज्जा हुए है जात पात दावित करा ए उबे बड़ा है ए चोटा है नीमा उच्चा माया वाले पास्यों विकारा वाले पास्यों महाराज ने एक वार खत कि तेरा विकारा देनार कोई सबब नहीं है तू प्योर है तेरे विचे रंचक मातर भी मिलावट नहीं है क्योंकि तो ही कुंसेट जो महराज सचेपाशा को नानक जी दिन देया जिन महराज आक दिया शबत मरे हुन जीवो सद ही ता फिर मरन नहोई महराज देया क्या हुन खाल से मार के मैंनु भी जिन्दकी दितिया हुन खाल सा कदी मरे गा नहीं हुनी खाल सा कदी मरे गा ते ना मरें मरें फुन जीवें जिन्ने जिऊंदे जी अपने मननु असी अपने जे मननु मार दिये ना जी जिड़ा मन विकारा मेंच बहुत खुबया हुए है जो संसार दे पदार था जिरी संसार में पकड़ बहुत बड़ी मन दी क्योंकि एह ते सचाई है क्यों फिरी मरें नहीं हो सकते साथी पकड़ बहुत है संसार है है क्या क्यों कि पकड़ करके यसी एक दुझे में जुड़े हुए जिए पकड़ नहीं हुएगी ते जोड़ता नहीं कोई मैं शाय एक वर पहला बेंटी की तीसी चलो नार्था नाल संसार नाल ते पकड़ बंडी बंडी है रिष्टेदारा नाल पुतरा दिया नाल पत्री नाल पत्री नाल पत्री नाल ये पकड़ ते बंडी बंडी है बहुत डूंगी बंडी है पकड़ नाल भी पकड़ बंडी है जो बंदा अपने कंपे कपड़े सजोंगे उन ना इपकड़ बढ़ दी है कोई कपड़ा जो कुछ मंगले बंदा आख़दे नहीं मेरा खास नहीं मैं दे सकता हर एक चीज में पकड़ बढ़ दी है एक किताब है सिक्षिनात जित्थे बंदा बैठ देना जेस फान दे बंदा बैठेगा औस फान नावी पकड़ बन दी है आप जी बैठे तुसी जित्थे दो तेन वार बैठो लेना जिदो तीजी चुप्ती वार आओंगे तुसी उससे फान आखे बैठो यह तजरबा क्योंकि तुह अँसे थाना पकड बन रही है तुशी अँसे थाना अटैच यो रहे हो तुशी रोज उसेी थान दे आके बैठोगे आ से पासे नहीं एन भी आ जेत्फे बैठे होकर दुजी तानते बैगे हमें तुशी देखो कि दी अपने आरस तुसी उससे थान तो बैठे हुए, जिते तुसी कई दिना तो बैठ दे हुई, तुहादी थान विच्पी डिफरेस नहीं है, ज्यादाता है, तुसी उससे थान तुहादी अटेचमेंट हो चुकी है, क्योंकि तुसी उस थान भी पकड़ बना लिए, मैं पकड़ दी गल कर एमें पकड़ बाड़ दी है, उन्हें है ते कुछ नहीं, जिस सोचांगे भी ले, एक गाते कोई नहीं है, जिए उत्थे पैल ये जो उत्थे बैठ जी गल की गल कुछ नहीं है, गल पकड़ दी है, जे कदी उस थान ते की होर बंदा बैठा हुए है ना, जिते तुसी रो आनली पकड़ है, संसान बड़ी पकड़ बंदे की मजब्शूत क्टिया जो दों चीज दूर हुँदे फिर असी क्योँ रोन आता है, जो रोना ताहीं हमता है, जो चीज हाष्थे थान तों दूर हुँदी है, जेने पकड़ हुए कि जदे लो आप्यश्य तो वुद दू गुर्णान का परन नी परन नी जो सिंसी परन ना अनम्प्र all को न ना शाहो शरना ना ना पर्वाट्र हुख जो स्पार इस प्यास लिए का उनकी पर ऑनमों Janum Mm अधुक्र 279 दिश्डान के दोख बंदे मैं डे मरन नू दोख दिऴना इस करके पकड नहीं हो नहीं चाहिए दी मुओं नहीं होना चाहिए प्यार उना चाहिए महाराज सचे पाशा जी आख देपाया आज गुरु गरंशेयव जी कह दिता जीवत मरैं मरैं भून जीवें ऐसे सुन समया जिन्नों जिहूं दे जी संसार वाले पासियों अपने आपनों मारना आ गया जिनने मन नों मार लिया विकारा वाले पासियों माया वाले पासियों हजूर क्या लिए फिर ओ जूनता है जे में गुरु जूनता है फिर गुरु दिन बाब को नों जूना आ जानता है ते कह दिता ऐस तरीक के वा सुन समाया उस परमात्मा विच समायी हो जाती है। सुन दा अर्थ होदा है जित्थे विकारां दा कोई परमाव नहीं होदा। विकारा जिमें असी कहते हैं मेरा साड़े हाथ पर सुन हो जान देया। जदो हाते पे सुन हो जान देया, ते सासमनों चुन डीवड़ो तो ते आसन नहीं हो दा, जदो तुसी संसार वारे पासे और सुन हो गयो ना, फिर विकारां दा तो हाटे ते कोई परवाव नहीं पहे गए, क्योंकि तुसी सुन अबस्था वेच पहुंच गयो, जिते परव बाव क्याला अंदा कोई परवाव नहीं है, ख्याल बहुत दूर है उस्वस्ता वेच, नहीं तुंच कसी रहने ख्याला में चाँ, उट्दियां भी ख्याल बढ़े या, तुर्दियां भी बड़े ख्याल होंदे है न, ख्याला में चे पुसी जिएने है सारी जिंड़ी, फिर लगे महाराज के लगे अंजन माहें नंजन रही है, बहुड़ना पावचल पाया, मेरे राम ऐसा खीर बिलोई है, खीर दर्त दोत है, कह देता है मेरे प्रगू, ऐसी किरपा कर, मैं सिम्र्ण दाजड़ा उद्म करने है, क्योंकि जो दो बिलोई है दा, तुम्दै रिड रिड़कना, जो दो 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 रिड़किया जाएगा रिड़कन तो बाद ही मक्षन मिलने, रिड़कन तो बगैर मक्षन दी प्राब्ती नहीं, जे रिड़कांगे नहीं, साथे हाथ विच मक्षन होना मक्षन ताथता है, दो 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 दो, मक्षन ताथता है, सत्थकुर जी आ पुना हो अपना रहे हैं ए जीवन ता मुबारत है जेतनों तात परापत होईगा तात पदारत पाव परमातमा दानाम सिम्रन महाराज कह रहे हैं मेरे राम ऐसा खीर बिलुई है गुर्मत मनुवा अस्थिर राख हो जेव तो दुद रिड़कना चाउना है अपनी जिंदगी क्योंकि जड़ी साथी जिंदगी जड़े साथे स्वास ने इस समझ लो कि तरह दा सानों रभो और नों दोद मिले है असी एस जिंदगनों रिड़कना है परमातमा दे बक्षिश की ते होई बचन देना गुरू दे उपदेश देना जदो असी गुरू दा बचन कमा मांग अनि बर के दर मनने आए बस ठीक हो या काम नहीं ज़दो रोज गुरू जी लुड़े बचना नो कमा मांगे गुरू जी लुड़े बचना दे लुड़ांगे मनन दे कोशिश करांगे ue होँत है रिड़कना फिर जडू असी अपयास करांगे होदा रोज बारी पडांगे रोज नितनेम करांगे रोज नाम जपांगे जो जो अबयास करांगे एदा मतलब सी त्यों त्यों मन नो रिड़क दे पए रिड़क दे पए पर इसे अबयास विच्चो रिड़क दे रिड़क दे अबयास कर दे दे एक दिन ओ उना है उतन तोहानू आप नहीं बैठना पैना उतन अपने आप तोहादे अंदर सिमर चलना है उतन अपने आप चलेगा पर एग चार पांचे दिना वेच नहीं हुंदाएं नहीं एक खेड लंबी है होनू ते कपाल विच भी हो सगड़ है यह भी नहीं है क्योंकि गुर्मत वेच इप पाल वी लाग देजा कहियां ती जिन्दगी लाग जांदी है ते कहियां नू दो कुमेंट लाग देजा उनना दीन दर पर मातमा नाम टेड़ जांद है एक गुरू सही बख्षिश है जिते हुने बख्षिश करने ही ओने पाल वेची करने है यृद्धो स्वी भाद भी लगा जाने है एकुरू सही ओने हाथ वेच.. क्योंकि ऑधी तात है जो मालथ है.. उधा ज़दों जी करेगे वनने उद्धों देनी है कुई दवाब नहीं है मन benut置 Wructruktur डूड़ा मेरे पोड़े मने और कोड़े करेगा में उन्हों कोई मेरे कोड़ा अकर मंगाते मून नहीं दिन यूंदा कुई मेरे कोड मांगे अधिने मेरे हुट का मेरे मानक होता किऊ नाम दा मानक राप के क्षिच अनु से रहा है कोई तो Лof, कोड अन्यू अन्यू पांगेगा। कोई सारी जिंदकी मांगद एक क्षया हुट मांगद आदे लियां। सबस्क्राइब ट्रौवत दोत है। इती सतिपाशा कहा है, मेरे राम ऐसा खीर बिलोई है, गुर्मत मनुआ, गुरूदी मत दे चलके मनुआ दर्थमाँ, अस्थिर राको अपने मन नो डोल ना दे, जो तु नाम जपने ना, मन नो डोल ना दे, जो डोल नहीं दे गा, इस तरीके दे नाम पर मातमा दे नाम दे अम्रित नो पी सकेगा, गुर्मत मनुआ, अस्थिर राको, इन बिद एस तरीके ना, अम्रित प्योई है, तु पर मातमा दे नाम दा अम्रित पी सकता है, रहा हो, फिर कैदिता, गुर्के बान बजर कल छेदी, गुरू दे शब्द बान दे ना, मैं कल दा अर्थ है जी, अ मैं गुरू दे शबत तीरते गार, जेड़ा मेरे अंदर अग्यान सी, अविद्या सी, मैं ओनों विन दिता है, जो दों अग्यान विन दिता है, तेहुन मेरे हिर्दे विच पर मातमा दे नाम दे ग्यान दा प्रकाश हो गया है, जेदिता, बुर्के बान बजर कल शेदी, बजर्दा थुल्दे करड़ा बहुत पक्का अग्यान है शेती की त्यानी हटदा है इस पतन कदों दा मेरे अंदर है इंदा कुपका होगे गुरू दे शबत तो बगैर इन्ने विन्या नहीं जाना किसे पोड़ों है इन्नु गुरू दा शबत ही खतंदा सकता है गुरू के बान बजरकल शेदी प्रगटिया पतपरगासा सकत अदेर जेवडी प्रमचुका सकत दा अर्थय जी माया अदेर दा अर्थय हनेरा अंदेर जेवडी दा अर्थय रसी जी में जो तो हनेरा हों गया कीवर कारदेवेडे विच रसीवी पई नहींfund, परम है या गाराज कहनो लगे जीवे हनेरेविच विच रसीदा पिलेखाSoft कहे बैंदा है ऑसे थे जड़ें विकार विकार अगर बनन paintings the देया जिन्ना चर्म अग्यानता दाहने ला है हैते विकार जिन्दगी नो बरबाद कर देया पर बंदे मों चंगे लग देया उन वाख देव जिन्दगी दा स्वादिये दे वेचे वाशना वेचे विहोर विकारा मों निंदा करके जुगली करके तो आखे जिन्दगी असरी आए पर उन्हों इनी पता है मिठा जहर है इतनों खत्म करेगा क्योंकि अग्यान है ना अग्यानता भी चीजिस जड़ी नकलियों असली लागती है जो चूठा सच लागता है पर जदो ग्यानता चानन हो जाना है फिर बंदुपाता लागते भी चियन्दमी तो मैं कहले है जिन्दगी था अनंद आउने या याई अनंद नही यहते जहर है ये ने जहर इक फक्की जड़ा सेुआ फिर शटे जिकाला लिए फिर प्रमात्मा दे ना वननता है यां और अदेर जेवडी प्रमजू का नेचल सेव कर वासा है फिर मेरे कारविछ तो श्यृक पर्वात्मा का वासा हो जानते हैं इते शिवय भरतिया है of मोज्आ खरतिया है eenाच शिव शब्तपर्मात्मा लिवरतिया जोदभा शिव जी लिए है जिमें गुरु गोबिं सिर्ची भी किर्पा करके आख दिया देही सिवा बर्वोही है उत्ती शवत परमात्मा नी आया है कि हे प्रभु जी क्योंकि शिवदर्त सब तो बड़ा हुदा है कि तुसी सब तो बड़े हो सब तो नगलेगो मेरे रबजी मैंनू परमात्मा दे नाम दी दात दो एत्याक दिया सिव कर वासा पर उस परमात्मा दा मेरे हिर्दे कर विच वासा हो जन्दा है अके केल कि बिन बाने तनक चड़ाईये ए जग बेद्या पाई शबत तीर मुझ चलाओं लई किसे कमान दी लोड नी पेंदी ए तीर बिना कमान तो चल दै परमा आतमा दे नाम दा ते एस संसार मों विंड के रख देंदा है जिस संसार मों मेरी पकड़ बड़ी होई है ते जदो फिर संसार विन्या जानदा है ते कह दिता देहरत इस बोटी पमुर चुलाव है जड़ा जड़ी मेरी जिन्दगी दसा दिशावा विचे को मदी से मेरा मन दसा दिशावा विचे पड़कदा से मेरा मन कदी आकदा से आ कर लिए कदी आकदा से यो कर लिए मन साथा एमी है कि दसा दिशावा विचे जाता है कदी योद्र कदी योद्र पहावी दे विचे कई ख्याल हुंते है कारुबार दा प्रवार दा पच्चेयां दा पड़ाईदा स्वारे ख्याल रावेचिको मनते इनदो देर नहीं लुगदी को मनते हैं एक मेंट मिचे कही ख्यालेऊ दे मान कई पास को मोंत दे दी महन ने सतकोर कै embargo के एक पतंग देता रहे मन तेरा जेमें पतंग कि द है किद्ड है सत्गुर्ण के लगे देहद इस बूटी बूटी दारे ते बूटी ये पतंग वर दिया गया है दसा दिशामा विच तेरा मन रूपी पतंग ओड़दा है कौमदा है पावन चुलावै दोर रही वे बलाई मन तेरा जित्थे पढ़क लेंदे तु बस एक अगम गरना है तु एदी दोर नहीं चड़नी बस तु एदी दोर पाव अपनी सुर्थ नूँ मन जित्थे जानदा जा लेंदे तु अपनी सुर्थ नूँ परमात्मान जोड़के रखना है बस तु सुर्थ नहीं खिंडन दे बोर नहीं चटना अपने हाथ विचँ तो जी डौष छट गी ती फिर पतंग तरी हाथ विच नहीं हो नो पतंग तरी हाथ विच नहीं होना फिर मान नहीं तेरां इसकर लूएफ यह अपने मेवनौ पर्मातमा जोड के राख फिर कैदिता अखीर दिया पंक्तियानि उनमन मनुआ उनमन अवस्था ओ अवस्था है जित्थे बंदेदा मन बैरागी हो रहते हैं इत्थे राबनों मिल दी तड़ पैदा होता है उनमन अवस्था हरे कदी नहीं बढ़ लिए किसी बदलेदी माने लिए जेड़ा दिल रात आपनों मिल कर सका रहते हैं पुरूंता भी है जिए जड़ा भिरागी जाएगा ना जिन्यसी किसे तुन्हें आगी बंदनों मिलनी रोने आगा रापता प्यारा रापनों मिलनी रोता है उनमन हर एक दिवस्था नहीं इसे वड्यां पाद्नामारी भी बंदी है महराज कहल मर् कि उनमन मनुमा सून संभाणना जे दह अंदर उनमन अवस्था जाग गई ओपर सुना अवस्था विच समाज ज़ने जितनत एआ जितन कऊछ छियाल विचार नहीं हो ऊब आथि दुबता भी खतम हो जादी है पैडरी मत मी चलिए जादी है उते बस गुरुती मत ही रहती है हो कुछ ने कहो कभीर अनपउएक देखे आ हराम नाम लिवला की जदों दी मेरे लेग पर मातमाना जुड़ी है मेरे अंदर अनप jagadar थैं अंदर परकाश हो जाने घ्यान कहो कभीर अनपो मेरे अंदर सुवय प्रकाश प्रकाश प्रगट हो गया चोदो येव प्रमातमा दे नामर जुड़ी नहीं इतिक मिरसे उजिने अच एस शब्द लिची गिर्पा नी दी है सब्धुर जी गिर्पा करन आओ सारी खेड नाम दी ही है तेस नाम नासी रोज जुड़ते है जिन्नी की गुरु से गिर्पा करते है आओ सारे गिर्पा करें आजी है सारे गिर्पा करते है